हाँ जी, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का chai aur Code में, हमारा एक अनोखा यूट्यूब चैनल जहाँ पे आप लोग बहुत प्यार देते हैं और हम आपको थोड़ा सा एडवाइस दे देते हैं, कभी कोड सिखा देते हैं। तो ये जो video है, इस video में थोड़ा सा ज्ञान देने की कोशिश करेंगे। वैसे तो हम कौन ही होते हैं ज्ञान देने वाले, आजकल की दुनिया में सभी ज्ञानी हैं, बट फिर भी हो सकता है ये छोटी सी एडवाइस आपको थोड़ा और हेल्प कर दे, क्योंकि देखिए coding सभी कर रहे हैं, प्रोग्राम भी सभी बना रहे हैं, projects तक बना रहे हैं, बट कई बार कॉन्फिडेंस नहीं आता है प्रोग्रामिंग के अंदर कि यार सर वो बात नहीं पता लग रही, वो मज़ा नहीं आ रहा, लॉजिक बिल्डिंग में कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा। तो लॉजिक बिल्डिंग के कई तरीके हैं और कई तरीक़ों से इसको प्रैक्टिस भी किया जाता है और उसके कई रीज़न है कि आप शायद कॉन्फिडेंस फील नहीं कर रहे हैं लॉजिक बिल्डिंग के अंदर। उसमें से एक रीज़न मैं यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ। छोटा सा ही है, आपको बड़ा अच्छा लगेगा जान के और शायद आप जो सुनते आए होंगे उसको एक नए पर्सपेक्टिव से देखेंगे। ज़्यादा बड़ा कमेंट टारगेट भी नहीं है, सिर्फ फोर हंड्रेड कमेंट्स का टारगेट लेते हैं। प्लीज़ कंप्लीट करवा दीजिएगा ट्वेंटी फोर आवर्स में और डिस्कस करते हैं अब कि लॉजिक बिल्डिंग क्यों नहीं आ पा रही। देखिए लॉजिक बिल्डिंग क्यों नहीं हो पा रही, इसके बहुत सारे रीजन है। कई बार प्रोग्रामिंग के फाउंडेशन क्लियर नहीं है, कई बार फाउंडेशन क्लियर नहीं है तो आपको लगता है DSA करने से लॉजिक बिल्डिंग होगी, कई बार आपको लगता है LEETCODE करने से होगी, CP करने से होगी, प्रोजेक्ट बनाने से होगी, जबकि ऑब्वियस सी बात है ये सब फैक्टर्स हैं उसके अंदर कि ये सब लॉजिक बिल्डिंग में हेल्प करते हैं। लेकिन एक जो मेजर फैक्टर मुझे पर्सनली लगता है और मैं काफ़ी टीचर्स को देखता हूँ जो इस बात पे फोकस भी करते हैं, ऐसा नहीं है कि वो बुरा कर रहे हैं, वो फोकस करते हैं इस बात पे, इसको बोला जाता है ड्राई रन। अब ये ड्राई जो है वो डोंट रिपीट योरसेल्फ नहीं है, वो भी एक अच्छा मेथड है, अच्छी मेथोलॉजी है projects बिल्ड करने के लिए, एप्लीकेशंस बिल्ड करने के लिए। लेकिन यहाँ पे जो ड्राई रन की मैं बात कर रहा हूँ वो सिंपल सी बात है कि आपने एक कोड लिखा और क्या वो कोड आपके माइंड के अंदर एग्जीक्यूट होके उसका आउटपुट आप ला सकते हो। ये दिखने में बहुत आसान है लेकिन ये बहुत चैलेंजिंग टास्क है। बताता हूँ कैसे। हम क्या है, जिस एनवायरनमेंट में कोड सीखते हैं वहाँ पे हमें कोड इसी तरह से सीखा जाता है कि हमेशा रन करो आउटपुट लाओ, रन करो आउटपुट लाओ। ये अच्छी बात है, कोड रन होना भी चाहिए, इसीलिए तो coding है वहाँ पे। लेकिन कई बार क्या है कि ये जो रन करो आउटपुट लाओ, रन करो आउटपुट लाओ, इसका जो डायलमा है ना वो आपको coding सीखने से रोकता है। वो आपकी जो ब्रेन बिल्डिंग एक्सरसाइज है, लॉजिक बिल्डिंग एक्सरसाइज है, उसको कहीं ना कहीं हैंडर करता है। तो इनिशियल फेज में इसीलिए सबको जो पैटर्न प्रिंटिंग कराई जाती है, जो ऑड इवन फाइंड कराया जाता है, वो इसीलिए कराया जाता है ताकि कोड रन तो हो, लेकिन रन होने से पहले ही आप जब कोड को देखें तो आप अपने माइंड में उसको एग्जीक्यूट कर पाए कि अच्छा ये लूप यहाँ से जा रहा है, अच्छा थर्ड वेरिएबल थर्ड इंस्टेंस के अंदर ये काम होगा, फोर्थ में होगा। ये आना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। अभी आप देखिए, अगर आप हमेशा इस बात पे डिपेंडेंट रहते हैं कि नहीं जब तक आउटपुट नहीं आता या मैं एग्जीक्यूट नहीं करके देखता मेरे को नहीं पता लगता कि कोड क्या कर रहा है, तो आई थिंक आप फ्यूचर में भी लॉजिक बिल्डिंग के अंदर वीक ही रहने वाले हैं। सो सॉरी कहने के लिए, बट ये फैक्ट है।
एक कोडर, एक प्रोग्रामर अगर अपने माइंड के अंदर उन लॉजिक्स को बिल्ड नहीं कर पा रहा है, उसका मेन रीज़न ये है कि उसका जो कोड लिखा है उसको वो माइंड के अंदर एग्जीक्यूट नहीं कर पा रहा है, उसको बस वो आंख बंद करके अंदर तड़ातड़ तड़ातड़ लिखे जा रहा है। ये ठीक बात नहीं है, तो प्लीज़ इसको सुधारिए। जो स्पेशली आपको जो काम दिया जाता है कि पैटर्न प्रिंटिंग करिए, उसमें मैंने देखा है जो लोग ज़्यादा वीक रहते हैं पैटर्न प्रिंटिंग में, वो इसीलिए वीक रहते हैं क्योंकि वो बस कोड लिख रहे हैं, उनको बस एक एक्स लूप है, एक वाई लूप है, एक आई लूप है, एक जे लूप है, उनको समझ ही नहीं आ रहा कि वो लूप कहाँ जा रहा है, कौन सा लूप हमारा रो वाइज जा रहा है, कौन सा लूप लेंथ वाइज जा रहा है, ये सब नहीं उनको विजुअलाइज हो रहा है। और ये विजुअलाइज कभी भी नहीं होगा अगर आप आउटपुट हिट कर देंगे। हाँ जी, ये एक फैक्ट बात है, आपको शायद सुनने में अजीब सा लगे, लेकिन स्पेशली जब आप पैटर्न प्रिंट कर रहे हैं, matrix printing, star pattern printing, वहाँ पे आपका सबसे पहला गोल ये होना चाहिए कि आउटपुट रन नहीं करना है। अगर बिना आउटपुट रन करे उस कोड को आप माइंड में अगर एग्जीक्यूट करके देख पा रहे हो कि अच्छा यहाँ पे ये कोड लिखा हुआ है तो इसका मतलब टॉप पे एक पूरी लाइन बनेगी, सेकंड रो में एक कम बनेगा, फिर थर्ड में एक और कम, फिर फाइनली एक ही स्टार बनेगा, या फिर इसका ऑपोजिट होगा। अगर ये विजुअलाइज ब्रेन में नहीं हो पा रहा है तो आप लॉजिक बिल्डिंग में कभी भी आगे नहीं जा पाएंगे। अच्छा, एक और इसका फैक्ट बताता हूँ कि ये क्यों ज़रूरी होता है। देखिए, कई बार जब आप बड़े लेवल पे एप्लीकेशंस बिल्ड करेंगे, बड़ी हाई स्केल पे करेंगे, वो कि ऑब्वियस सी बात आप करेंगे, कहीं नहीं जाने वाले आप, बिल्कुल करेंगे। लेकिन उसके अंदर क्या होता है, जब आपने एक कंट्रोलर लिखा, एक फंक्शनैलिटी लिखी, कई बार उस फंक्शनैलिटी को टेस्ट करना पॉसिबल ही नहीं होता है उस जगह पे। कई बार वो फंक्शनैलिटी आगे जाके तीन चार चीज़ों पे डिपेंड होती है। तो हर बार कोड को लिखने के बाद उसको एग्जीक्यूट करा के दिखाओ, उसको रन करा के दिखाओ, ये पॉसिबल ही नहीं होता है बड़ी एप्लीकेशंस में, क्योंकि डिपेंडेंसीज है। आपको हो सकता है उसके साथ में कुछ और कोड भी लिखना पड़े, किसी और यूज़र को उसका कोड लिखना पड़े या आपके फ्रेंड को लिखना पड़े कंपनी के अंदर, तभी आप देख सकते हो कि मेरा कोड चल पा रहा है या नहीं चल पा रहा। अब इसीलिए कई बार जब ट्यूटोरियल्स भी बनाते हैं तो कई लोग उस पॉइंट पे वो एग्जीक्यूट करके नहीं दिखाते हैं। उसका रीज़न यही है कि अभी एग्जीक्यूट करा मतलब पूरा कोड फटेगा, गारंटीड है वहाँ पे एरर आएगा। लेकिन एक पॉइंट पे जाने के बाद, एक स्टेबलाइज होने के बाद ही आप उस प्रोजेक्ट को रन करके थोड़ा टेस्ट करके देख सकते हो। हर एक दस लाइन लिखने के बाद प्रोजेक्ट टेस्ट नहीं किया जा सकता, ये फैक्ट है। जिसने भी बड़ी एप्लीकेशंस बनाई है उसको पता है ये बात कि हर एक फंक्शन लिखने के बाद, हर एक दस लाइन लिखने के बाद आप रन नहीं करवा सकते कोड को। तो इस माइंडसेट को हमें थोड़ा सा बदलना पड़ेगा, थोड़ा सा इस पर्सपेक्टिव से देखना पड़ेगा कि हमेशा कोड को लिखने के बाद आउटपुट ही डालना, अगर इसी फेज़ में आप हो तो आप शायद कोड को रीड नहीं कर पा रहे हो अच्छे से, उसका लॉजिक बिल्ड यहाँ पे नहीं कर पा रहे हो, और जब तक यहाँ नहीं कर पा रहे हो तब तक वो जब, क्योंकि देखिए कोड का क्या होता है, ये मैथ्स की तरह होता है। मैथ्स का आंसर एक बार पीछे देख लिया ना, अब तो पता ही है आंसर क्या है, एक बार किसी की में उठा के देख लिया कि अच्छा इस तरह से करते, फिर तो पता ही है। लेकिन मैथ्स का मेन जो गोल था वो ये था कि थोड़ा सा ब्रेन को परेशान किया जाए, आप खुद देखो करके कि ये स्टेप्स हो रहे हैं क्या। प्रोग्रामिंग भी उसी तरह से, एक बार एग्जीक्यूट अगर आपका कोड हो गया ना, आप उस कोड को दोबारा नहीं देखने वाले, ये तो फैक्ट बात है। लेकिन आपने एग्जीक्यूट ही नहीं करा और पहले प्रिडिक्ट करके देख रहे हो कि अच्छा इसका आउटपुट क्या आ सकता है, और फिर वो आपको प्रिडिक्शन मैच करता है, वो आपको कॉन्फिडेंस भी देगा, वो आपसे लॉजिक बिल्डिंग भी करवाएगा। लेकिन हर बार आंख बंद करके ऐसे एग्जीक्यूट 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 करोगे, नहीं बढ़ोगे उससे आगे।
अब ये ज़रूरी नहीं है कि ये जो बात मैंने बोली है हंड्रेड परसेंट लागू हो, हो सकता है आप इस बात से डिसएग्री करो, करना भी चाहिए। हो सकता है आपके लिए फिट ना बैठे, हो सकता है, हो सकता है कोई और टीचर जो पढ़ा रहा है उसके लिए फिट ना बैठे, हो सकता है, कोई बात नहीं। सबके लिए अलग अलग पर्सपेक्टिव है, सबके लिए अलग अलग जर्नी है coding की। मुझे लगा कि ये वाली जर्नी और ये वाला इंसिडेंट आपके साथ शेयर करना चाहिए रॉ टॉक पे, और ये जो रॉ चर्चाएं होती है आपको काफ़ी पसंद भी आती है। तो हो सकता है इस video से थोड़ी सी हेल्प मिली हो आपको, और अब आप Code लिखने के बाद थोड़ा सा विजुअलाइज करने की कोशिश करेंगे ब्रेन में। आप चाहे प्रोजेक्ट बना रहे हैं, चाहे आप रजिस्टर कंट्रोलर लिख रहे हैं, लॉगिन कंट्रोलर लिख रहे हैं, या फिर आप बेसिक स्टैक का फंक्शन लिख रहे हैं, लिंक लिस्ट लिख रहे हैं, या फिर एक पैटर्न प्रिंट कर रहे हैं, एग्जीक्यूट करने से पहले एक बार ब्रेन में पूरा लूप वगैरह सब प्रोसेस करके देखो कि अच्छा यहाँ पे इस तरह से हो रहा है, ये हो रहा है, इससे ही आपको आगे जाके हेल्प मिलेगी। ठीक है, तो बस इतना ही कहना था इस रॉ video के अंदर। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो कमेंट टारगेट पूरा कर दीजिएगा, और सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देना, नहीं करा तो कोई बात नहीं, आगे कर देना, कहीं नहीं जा रहे हम, आप भी यहीं पे हो, यहीं पे ही आओगे। ठीक है, चलिए जी, मिलते हैं आपसे अगले ऐसे किसी video में।